जै बागेश्वर धाम सरकार, जै बालजी सरकार आप सभी लोग जानते हैं कि मार्च के महीने में आने वाली है चैतर नवरात्रे दोस्तो यह नवरात्रे बहुती ज़दा विशेश और महतुपूर्ण होती है साथी में दोस्तो चैतर नवरात्रे के पहले मासिक शिवरात्री और अमावस्यावी आने वाली है जो की बहुती ज़दा विशेश और महत्वपूर्ण है तो दोस्तो लाइन से ये चीजे पढ़ रही हैं, लाइन से ये तीनों दिन पढ़ रहे हैं चलिए दोस्तो जानते हैं इन सभी दिनों के विशेश उपायों के बारे में सबसे पहला जो हम आपको उपाय बताएंगे, वो बताएंगे 20 मार्च दो हजार तीज का जिस दिन है सुमबार, सुमबार के दिन है मासिक शिवरात्री, जो हर महिने आती है तो इस मासिक शिवरात्री को किये जाने वाला एक बहुत ही विशिश उपाय जिस उपाय को करने से भगवान बुलिनात का आशिरवाद आपको राप्त होगा और आपके सारे काम सफल होंगे आपके घर में शुक्षान्ती भी जरूर आएगी तो इस उपाय में आपको करना क्या है मासिक शिवरात्री के दिन मतलब 20 मार्च 2023 को आपको तीन गोलबाती के घी के दीपक आटे के तयार करने है ठीक है काई के, आटे के ठीक है, अगर मिट्टी के ले रहे हो तो बई नई दीपक आप लोग लेना है तो आपको तीन आटे के दीपक टयार करने हैं, उसमें गोल पाती रखनी है और शुद्ध देसी काई का घीर रालना है शुद्ध चीजों का आपको उपयोग करना है तबी उपाय काम करते हैं तो यह 3 दीपक आपको तैयार कर लेना है और इन 3 दीपको को तैयार करके आपको मासिक शिवरात्री के दिन जो कि मार्च महीने में आ रही है 20 मार्च 2023 को शाम के समय प्रदोश काल में आपका करना है इन तीन दीपकों को तीन जगाहों पर लगा कराने है वो तीन जगाहें कौन-कौन सी है वो आपको ध्यान से सुनना है सबसे पहली जो जगा है वो है बेल पत्री का व्रक्ष शाम के समय मासिक शिवरात्री दर आपको सबसे पहला दीपक लेकर जाना है बेलपत्री के व्रक्षिनी चे वहाँ पर जाकर भगवान मुलिनात की नाम का जाब करते हुए इसमनट करते हुए आपको पहला दीपक जला देना है पहला दीपक जलाने के बाद भगवान से जोली अगर हाथ जोड़कर अगर आप कुछ मांगना चाहें तो मांग सकते हैं वरना भगवान का आश्रवाद लेकर प्रत्थाना करके अपना दूसरा दीपक लेकर जो है शिव मंदर पहुंच सकते हैं ठीक है पहला दीपक बेल पत्री के व्रक्ष नीचे लगाना है दूसरा तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखिए कि इस उपाइ को आप हर महीने की मासिक शिवरात्री को नियम बना कर कीजिए आपके उपर कभी कोई दुख समस्या नहीं आ सकती सांधी में भगवान वुलिनात का आश्रवात भी आप पर हमीशा बना रहेगा चलिए दोस्तों अब बात करते हैं मासिक शिवरात्री के दिन किया जाने वाला दूसरा ऐसा विशेश हुपाय जिस हुपाय को करने से अगर आप भगवान शिव से कुछ बोलते नहीं भी है न तू भी भगवान शिव आपको इतना कुछ प्रदान करेंगे जितने की आपने कभी कलपना भी नहीं करियोगी मतलब सोचा भी नहीं होगा तो इस हुपाय में आपको मासिक शिवरात्री के दिन क्या करना है सफेद फूलों की पंखुणियां लेना है ठीक है जो सफेद फूल शिव जी पर चड़ते हैं न वह सफेद फूल आपको बहुत सारे इखटे कर लेना है, कहीं से ला भी सकते हो, कहीं से तोड़ भी सकते हो, तो सफेद फूल इखटे कर लिए, अब सफेद फूलो को इखटा करने के बाद उनकी पंखुणियों को तोड़ लो, ठीक है, क्या करना है, पंखुणियों को तोड जी चे मंदिर में और शिव्जी की शिवलिंग का पहले अच्छे से थोड़ा मतलब जो भी मुन दِंर दिर्माद ले हो उसे साइड में करके आप भगवाण शिवलिंग का पूरा इन सफेथ जिस दिन है मंगलबार और इस दिन है अमावस्या यह है अमावस्या बहुत ही जदा खास है क्योंकि इस अमावस्या के बाद शुरू होने वाली है चैतरन अवरात्रे ठीक है तो इस दिन किया जाना वाले एक बहुत ही विशेश उपाय है जो कि सर्फ इसी दिन किया जाता है तो वो भी हम आपको उपाय बताएंगे उससे पहले हम आपको अमावस्या के कुछ विशेश उपाय बता देते हैं तो इस दीपक को लेकर आपको अमावस्या के दिन शाम के समय प्रदोशकाल में किसी भी नदी, सुनना किसी भी नदी, बाउडी या तालाव या जो आपके घर के असपा जला शाय हो वहाँ पर जाना है और वहाँ पर जाकर इस दीपक को किसी घाट पर रखकर इस बाती का मु आपके पित्रों तक यह है दीपक पहुचेगा ठीक है और वो आपसे प्रसन्न होंगे तो लंबी बाती का मतलब मुख आपको दक्षण की तरफ करके इस दीपक को जला देना है कि अगर आपके घर के आसपास कोई नदी बाउर या तालाब नहीं होता है तो आप इस लंबी ब बात करते हैं उस विशेश उपाई के बारे में जो कि आपको इस अमावस्या के दिन जो की चैतर नवरात्रे के एक दिन पहले आती है इस अमावस्या को ज़रू करना ही करना है और इस उपाई को करने से आपके पित्र आपसे प्रसन्न होंगे और आपकी जीवन में अगर को तो अमावस्या, चैतर नवरात्रे की एक दिन पहले पढ़ने वाली है, मतलब की 21 मार्च 2023 मंगलबार की दिन जो पढ़ने वाली है, इस रात्री में, आपको यह उपाई शुरू करना है, ठीक है, 21 तारिक की रात्री को आपको एक कटोरी लेना है, उसके अंदर पूरे में चा उसके दार कौन सा है? जो कि आपका मुख्य दौर है, सबसे भाहर का जो गेट होता है, में गेट जिस से आप अंदर बाहर जाते हो, उस मुख्य दार पर जाकर आपको इस कटोरी को रख देना है, किस दन अमावस्या की रात्री में? अमावस्या की पूरी रात्री आप आप लोग उस चावल की कटोरी को पर जो आपने कपूर रखा है, उस कपूर को जला दो, कपूर जैसे ही जल जाए, इस चावल की कटोरी को उठाओ, और किसी भी व्रक्ष की नीशे जाकर इन चावलों को वहाँ पर डालाओ, जहां पर जो मतलब पक्षी होते हैं, वो इस दा बताने जा रहे हैं, चैतन अवरात्रे पर किया जाने वाला एक बहुत विशेश उपाय है, जिस उपाय को करने से आप जो भगवान से मांगेंगे, वो आपको ज़रूर प्राप्त होगा, ठीक है, पर नौ दिनों तक चैतन अवरात्री के नौ दिनों तक आपको यह उपाय करना है, हमने यहाँ पर अभी तक बात कर लिया है, 20 तारिक के उपाय, जो कि मासुख शिवरात्री का है, 21 तारिक के उपाय, जो कि अमावस्या क्या है, अब हम बात करेंगे 22 तारिक के उपाय के बारे में, जिस दिन से चैतन अवरात्रे प्रारंब हो रहे हैं, ठीक है, तो सफीद फूल हो गेंदा का फूल हो यहाँ पर गुलाव का फूल हो कोई सा भी ऐसा फूल जो कि शिप जी को समर्पित होता हो ठीक है वो एक फूल ले लो जो आपको नौ दिनों तक प्रति दिन जादा मातरा में मिल सके ठीक है तो सबसे पहले दन उधारन के लिए हम लेते हैं सफीद फूल ठीक है शिप जी को सफीद फूल बहुत प्रिय होते हैं तो सबसे पहला दिन चैतरन नवरात्री का पहला दन मतलब की 22 जो है मार्च 2023 को हमने नौ फूल ले लिए सफीद फूल इन नौ फूलों के साथ में एक गोलपाती का गीक दीपक तयार करके आप प्राता गाल सुबह सुबह शिप जी के मंदिर पहुँच जाओ ठीक है चाहो तो भई इस उपाय को आप शाम को भी कर सकते हो प्रदोशकाल में भी कर सकते हो ठीक है अगर सुबह करना शुरू किया तो शुबही करोगे शाम को करना सुरू किया तो शाम को ही करोगे इस बात का ध्यान रखना है ठीक है तो शिप जी के मंदर आपको पहुँचना है चैत्रन रवरात्र के पहले दिन और पहले दिन जाकर सबसे पहले यह जो आप नौ फूल लेकर गए हो सफीच फूल इजे शिव जी की शिवलिंग की उपर समर्पित कर देना है समर्पित करने के बाद जो है आप चाहें तो एक एक करके फूल भी समर्पित कर सकते हैं एक साथ भी कर सकते हैं ये फूल समर्पित करने के बाद गी का दीपक वहाँ पर आप लोग जला दो ठीक है, पहले दिन आपने उपाय कर लिए, बस इतनाई करना है, अब जो है, 14 नवरात्री का दूसरा दिन, जैसे ही दूसरा दिन आएगा, तो यह फूल डॉबल हो जाने चाहिए, पहले दिन नौ चढ़ा है, तो दूसरे दन अथारा हो जाने चाहिए, ठीक है, तो अथारा लिए आपी उपाय कर रहे है चैतना नवरात्री के पहले दिन फूल समर्वित करते समय और दीपक जलाते समय आपको अपनी मनुकामदा भगवाई शीप जीव से बोल देनी है ठीक है फिर दूसरे दिन नहीं बोलनी है ना दूसरे दिन अठारा फूल चढ़ाओ दीपक जलाओ तीसरे दिन क्या हो गया है यही फूल फिर डबल हो जाएंगे मतलब नौ और बढ़ जाएंगे इसमें ठीक है नौ का पहाड़ा जो होता है ना उससाब से आपको फूल चढ़ाते जाने तीसरे दिन य पर फूल आपको बदलना नहीं है वही फूल चढ़ना है जो कि आपने पहले दन चढ़ाया ठीक है उपाय तभी काम करेगा और बहुत ही विशेश उपाय है आपकी वनुकामना जरूर पूर्णों की करके जरूर देखिए कोई भी आपको इस उपाय करने में समस्ते आती है बिल्कुल पूछ लीजेगा उसके बाद में दोस्तों अब हम आपको चैतर नवरात्री के दिन किये जाने वाला मतलब चैतर नवरात्री के नौ दिनों में जो पांचवा दिन होता है चैतर नवरात्री का उस दिन किये जाना वाला है यह बहुत ही विशेश उपाय बता रह आपको बनाने हैं दो स्वस्तिक, पहला स्वस्तिक आप हल्दी से बनाओगे, दूसरा स्वस्तिक आप रोली कुंकुम से बनाओगे, ठीक है, जो आपने हल्दी का स्वस्तिक बनाया है, इस हल्दी के स्वस्तिक पर आपको रखना है, रोली कुंकुम के चावल, ठीक है, और ज देखिए, 22 से शुरू हो रहे हैं, तो 22, 23, 24, 25, 26, मतलब 26 मार्च 2023 को पंच मीती थी पड़ी कि उसी दिन प्राता काल सुभा सुभा या दोपहर तक आप इस सुभाय को कर सकते हैं, ठीक है, तो यह है आम का पत्ता लेकर इस पर दो स्वस्थिक जो हमने आपको बता है वैसे कर करके, आपको इस बच्चे को हाथ में देकर, इसे किसी भी नीम के व्रक्ष के नीचे जाकर ले जाना है, और वहाँ पर अपने बच्चे का नाम और अपना गोत्र बोल कर, जो है बच्चे से ही बुलवा कर, अपने बच्चे के हाथ से इस आम के पत्ते को नीम के पेड़ के चाहिए तब ही उपाई ये काम करेगा तो ये वो सारे उपाई थे जो कि आपको मार्च महीने में इन विशेज दुनों पर करना ही करना है बहुत ही विशेज उपाई आपको फ़ल जरू मिलेगा यही सारे उपाई आपको मेरी वेबसाइट बोलिनातभक्ती.com पर जाकर भी बढ़ सकते हैं यह सबी जो जानकर ही हमने आपको बताई यह लिखेत रूप में आपको वहाँ पर मिल जाएगी कोई भी जै बागेश्वर धाम सरकार जै पालाजी सरकार जै बागेश्वर महादेव